तो पेपर में लगातार कई बार पूछे जाने वाले टॉपिकों में स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर क्रॉप में आपसे लगातार कई बार टॉपिक पूछा जाता है जिसका नाम स्टूडेंट्स क्या है, Horticulture है। Horticulture जिसे हम लोग क्या कहते हैं, उद्यान विज्ञान कहते हैं। और स्टूडेंट्स यदि आप फ्यूचर में बीएससी Horticulture करेंगे तो एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स जिसमें यदि आप बीएससी एग्रीकल्चर करते हैं तो आपको सभी जो ब्रांच है उसको पढ़ना पड़ेगा। मतलब सभी ब्रांच में क्या हो जाएगा आपका, जैसे पोमोलॉजी हो जाएगा आप लोगों का, या स्टूडेंट्स आप लोगों का जो हो जाएगा वो ओनोलॉजी हो जाएगा, या आपका Sericulture हो जाएगा, या आपका ठीक है विटीकल्चर हो जाएगा, ओरेलिकल्चर हो जाएगा। तो आपको सभी ब्रांच पढ़ना पड़ेगा बीएससी एग्रीकल्चर में। लेकिन यदि आप बीएससी Horticulture करेंगे तो केवल और केवल आपको किसके बारे में ज्यादा पढ़ाया जाएगा, उद्यान विज्ञान के बारे में पढ़ाया जाएगा। ये एक ब्रांच है आपकी किसकी, बीएससी एग्रीकल्चर की। मतलब एग्रीकल्चर की एक ब्रांच का नाम है होता है Horticulture, जिसमें केवल और केवल आपको उद्यान, ठीक है, से रिलेटेड चीजों का अध्ययन कराया जाता है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है। तो पहला ही स्टूडेंट्स आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है कि Horticulture जो है वो किस लैंग्वेज से बना हुआ है, क्योंकि नाम के बाद में स्टूडेंट्स आप देखेंगे यहाँ पर एक कल्चर शब्द जुड़ा हुआ है। यदि कल्चर शब्द यदि आया तो वो किस लैंग्वेज का शब्द होता है, जरा मैसेज कर दीजिए फटाफट। किसी भी नाम के बाद में यदि आपको कल्चर शब्द मिले तो क्या होगा, तो बताइए क्या लिखना चाहेंगे आप। तो सर कल्चर शब्द यदि आया तो ये एक लैटिन भाषा का शब्द होता है। किस भाषा का शब्द होता है? बोल सर लैटिन भाषा का शब्द होता है। और यदि किसी के नाम के बाद में यदि क्या मिल जाता आपको, लॉजी मिल जाता, जैसे पोमोलॉजी, लॉजी शब्द यदि किसके नाम के साथ में मिल जाए, जैसे पोमोलॉजी हो गया आप लोगों का। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। तो लॉजी शब्द यदि आ जाएगा तो आपको किसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, कौन सी लैंग्वेज के? तो सर ये माना जाएगा आपका ग्रीक लैंग्वेज। कौन सी लैंग्वेज होगी सर? ग्रीक लैंग्वेज होगी। बोले यस बिल्कुल। तो Horticulture में हमें क्या पढ़ना है, हमें पोमोलॉजी, हमें क्या पढ़ना है, ठीक है, फ्लोरिकल्चर पढ़ना है और हमें ओरेलिकल्चर पढ़ना है। तीन कल्चर में स्टूडेंट्स Horticulture जो है वो डिफाइन किया जा चुका है। मतलब यदि आपको बागवानी पढ़ना है तो बागवानी आप किन किन चीजों की करते हैं? तो सर हम लोग बागवानी करते हैं पहली फल की। किसकी करते हैं सर? फल की करते हैं। तो हमें क्या पढ़ना पड़ेगा सर? हमें पढ़ना पड़ेगा फल विज्ञान। फल विज्ञान मतलब क्या होगा? पोमोलॉजी के बारे में पढ़ना पड़ेगा। यदि आप फलों की खेती करते हैं तो वो भी उद्यान विज्ञान ही है, आप लोग को नर्सरी बना के खेती करना पड़ेगा। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। यदि स्टूडेंट्स आप लोगों को पुष्पों की खेती करना है, क्योंकि सबसे ज्यादा मार्केट जो है आज का समय आपने देखा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है, फूलों की खेती बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग चल रही है। बोले यस बिल्कुल। तो फूलों की खेती को क्या कहा जाता है सर? फूलों की खेती को कहा जाता है हमारा फ्लोरिकल्चर। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, फ्लोरिकल्चर। अब यदि आप लोगों से पेपर में पूछ लिया जाए कि भैया सब्जियों की खेती करेंगे, सब्जियों की खेती को क्या कहा जाता है सर? इसको कहा जाता है सब्जी विज्ञान। लेकिन ये हिंदी नेम हो गया, इंग्लिश नेम में क्या कहा जाता है इसको? इसको कहते हैं हम लोग ओलेरीकल्चर। क्या कहते हैं इसको? कहा जाता है ओलेरीकल्चर। पेपर में कई बार पूछा जा चुका है।
ठीक है, तो ये इनकी क्या है, इनकी ब्रांच का नाम है। तो Horticulture के अंदर आप लोगों को पोमोलॉजी, फ्लोरिकल्चर और ओलेरीकल्चर के बारे में पढ़ना पड़ेगा। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा पेपर में भी पूछा जाएगा तो। तो Horticulture स्टूडेंट जो दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, वो कौन से दो शब्द हैं जिनसे Horticulture बना हुआ है? तो पहला शब्द स्टूडेंट्स आप लोगों का क्या हो जाता है, हॉटस। पहला शब्द क्या हो जाता है सर, हॉटस शब्द हो जाता है, हॉटस। और दूसरा क्या हो जाता है सर, दूसरा शब्द हो जाता है हमारा कल्चर। तो हॉटस और कल्चर से मिलकर बना हुआ है हमारा क्या, Horticulture. तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा हम लोगों से पेपर में भी पूछा जाएगा तो। चलिए ये आपका क्या हो गया, बेसिक क्लियर हो गया कि यहां से आपको पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डेफिनेशन भी मैंने आपको बता दिया, अभी अब फूलों की खेती को क्या कहेंगे, ठीक है, और जो भी आपसे खेती पेपर में पूछी जाए तो उन खेती के बारे में आप यहां से जानकारी दे सकते हैं। अब जरा एक एक करके हम क्या करेंगे, यहां पर चर्चा करेंगे आप लोगों से, जहां से आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मेनली हर साल आपको यहां से क्वेश्चन मिलना ही मिलना है, ऐसा कोई पेपर नहीं बना जहां से क्वेश्चन ये ना पूछे जा चुके। तो फल हो गया, सब्जी हो गया, ये आपको हमने बता दिए हैं। अब यदि आप लोगों से पेपर में यदि एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भाई बताइए, ठीक है, ये क्या है, ठीक है, एर्बोरिकल्चर, एर्बोरिकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है, जरा बताना मुझे, नहीं पता होगा, मैक्सिमम बच्चों को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं होती है जी। यदि आपसे पेपर में पूछा जाए ये कौन सा कल्चर है जी, अर्बोरिकल्चर के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है इसको, अर्बोरिकल्चर। ये भी पढ़ेंगे हम लोग, लेकिन मेनली Horticulture में जो है वो तीन ही चीज थी। अर्बोरिकल्चर के बारे में भी पढ़ेंगे, क्या होता है अर्बोरिकल्चर, एनीवन जी, किसके बारे में पढ़ेंगे आप, अर्बोरिकल्चर। तो स्टूडेंट्स अर्बोरिकल्चर में क्या होता है, ठीक है, आपने देखा होगा स्टूडेंट्स जो झाड़ियां होती हैं या जो लताएं वाली होती है, आपने देखा होगा घरों में जो आप डेकोरेट करने के लिए क्या लगाते हैं, क्लिम्बिंग ट्री लगा देते हैं, जो लताएं होती हैं या झाड़ियां जैसी होती हैं। आपने देखा होगा सड़कों के किनारे आप लोगों को बहुत सारी झाड़ियां नुमा प्लांट देखने के लिए मिल जाते हैं। तो स्टूडेंट्स ये उसी के अंतर्गत आते हैं। तो बोले यस सर बिल्कुल ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं इसमें हम लोग, तो इसमें क्या बुडी प्लांट आ जाएंगे, बुडी प्लांट आएंगे क्या इसमें, जिसमें क्या होती है सर, लकड़ियां हो सकती हैं। बोले यस सर बिल्कुल आ सकते हैं। तो इसका नाम जो बना है स्टूडेंट्स वो आर्बोर से बना है, आर्बोर और कल्चर।
दो शब्दों से मिलकर बना है, आर्बोर और कल्चर से मिलकर बना है। तो आर्बोर का मतलब क्या होता है सर? आर्बोर का मतलब होता है हमारा यहाँ पर बुडी कल्चर। आर्बोर का मतलब क्या होता है सर? बुडी प्लांट होते हैं। बुडी प्लांट मतलब क्या होता है सर? काष्ठीय पौधे होते हैं। कैसे पौधे होते हैं बच्चों सर? काष्ठीय पौधे मतलब लकड़ी वाले पौधे होते हैं। और कल्चर का मतलब होता है स्टूडेंट्स उसकी खेती करना। कल्चर का मतलब क्या होता है सर? कल्टीवेशन होता है। कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती करना। तो स्टूडेंट्स काष्ठीय पौधों की क्या करना या काष्ठीय, ठीक है, वृक्षों की खेती करना कहलाता है। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। तो सर पेड़, झाड़ियां, लताओं का अध्ययन किया जाता है इसमें। पेड़, ठीक है, झाड़ियों तथा लताओं का अध्ययन किया जाता है, तथा लताओं का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। बोले यस सर बिल्कुल ठीक है। तो इसमें क्या लिखेंगे हम लोग डेफिनेशन, यदि आपसे सिंपल पेपर में पूछ ली जाए कि क्या होती है, तो एक प्रकार की ये साइंस है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, किस चीज की स्टडी करते हैं, तो the study of their growth, क्या लिख सकते हैं इसमें, the study, the study of their growth, ठीक है, कॉमा क्या कर सकते हैं, कल्टीवेशन, ठीक है, कल्टीवेशन और क्या, श्रब्स और बुडी प्लांट, और क्या लिख सकते हैं इसमें, बुडी प्लांट, इनके बारे में क्या की जाती है सर, स्टडी की जाती है। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, पेपर में यदि पूछा जाएगा तो बोले हंड्रेड परसेंट हमसे यहां से क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए अब स्टूडेंट्स इसके बाद में ये तो आपका क्या हो गया, अर्बोरिकल्चर हो गया, पेपर में पूछा जा चुका है ये। अर्बोरिकल्चर के बाद में कुछ लोगों को, ठीक है, विनीकल्चर के बारे में पूछा जाता है। विनीकल्चर ये कुछ नए नए नाम हैं जो कई बार पेपर में पूछे जा चुके हैं। Viniculture, viniculture is related to which branch? Viniculture किससे रिलेट करती है सर? विनीकल्चर जो रिलेट करती है उसी को एक और नाम से जाना जाता है विटीकल्चर। ये भी आपने शायद नाम सुना होगा, विटीकल्चर। बोले यस बिल्कुल सुना हुआ है विटीकल्चर के बारे में। तो क्या होता है स्टूडेंट्स विटीकल्चर या viniculture, do you know? Sir इसे हम लोग कहते हैं द्राक्षा कृषि। इसे क्या कहा जाता है सर? इसको कहा जाता है द्राक्षा कृषि। तो आप लोगों ने स्टूडेंट्स सुना होगा अंगूर की खेती, अंगूर की खेती सुना है? बोले हाँ सर अंगूर की खेती इसी के अंतर्गत आ जाती है। तो स्टूडेंट्स केवल विनीकल्चर में, ओनली विनीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है सर? केवल और केवल इसमें अध्ययन किया जाता है हमारा किस चीजों पर सर? जो केवल क्या होती है, लताएं होती हैं, उनका अध्ययन किया जाता है। सिर्फ जो झाड़ी नुमा क्या होती है सर, जो किसी पेड़ पौधों के ऊपर चढ़ती है, तो आपने देखा होगा अंगूर जो होता है वो किसी दूसरे, ठीक है, आ, तने के सहारे से या फिर रस्सियों के सहारा सहायता से क्या किया जाता है, लटकाया जाता है। मतलब इनका पर्टिकुलर कोई स्टेम जो है वो बुडी नहीं होता, इनमें ज्यादा ताकत नहीं होती है। तो बोले जी बिल्कुल क्लियर है, पेपर में यदि हमसे पूछा जाएगा तो आसानी से ये डेफिनेशन आपसे बन जाएगी। तो क्या लिख सकते हैं इसमें हम लोग? तो ये Horticulture की एक ब्रांच है जिसमें अंगूरों का अध्ययन किया जाता है। बोले यस बिल्कुल अंगूरों का अध्ययन किया जाता है इसमें। क्या लिखेंगे इसमें? पेपर में यदि आपसे पूछ लिया जाए तो, ठीक है, विनीकल्चर या विटीकल्चर में आपसे पेपर में पूछा जाएगा तो क्या लिखेंगे? The study, the study and practice, the study and practice of cultivation, of cultivating grape vines, जो शराब बनाई जाती है ना अंगूर से, अंगूर से जो वाइन है, जो शराब बनाई जाती है, वो स्टूडेंट्स मेन जो गेम है इसका अंगूर की खेती का वो यही है, ठीक है। तो उसे क्या कहा जाता है? वीनिकल्चर के नाम से जाना जाता है। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, पेपर में यदि पूछा जाएगा तो आसानी से आपसे क्वेश्चन भी जो है वो बन जाएगा। ओनियोलॉजी किसे कहा जाता है? कुछ नई नई ब्रांच आपको बता रहे हैं जो लगातार पेपर में पूछी जा चुकी है। ओनियोलॉजी किसे कहा जाता है? What do you mean by oenology? Ji oenology किससे संबंधित है स्टूडेंट्स? ओनियोलॉजी यदि आप जानते हो तो बताइए। और पहली बात आया है नाम में लॉजी, लॉजी नाम यदि आया तो ये कौन सी लैंग्वेज का शब्द है सर? ये ग्रीस, ग्रीक लैंग्वेज का शब्द है। ओनियोलॉजी से कहा जाता है। बोले यस बिल्कुल। यह से क्या कहा जाता है सर? हाला शास्त्र के नाम से भी जाना जाता है, हाला शास्त्र इसे कहा जाता है। बोले यस बिल्कुल, हाला शास्त्र कहा जाता है। और क्या कहते हैं इसे? और यदि आपसे पेपर में पूछा जाए तो क्या इसे स्टूडेंट्स इकोलॉजी कहा जाता है, इंकोलॉजी, ऐसा कुछ कहते हैं क्या इसको? जी बताइएगा, पेपर में यहां से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, क्या लिखोगे? तो सर इसे हम लोग दूसरे शब्दों में यदि देखें तो इसे हम लोग एक और तरीके से लिख सकते हैं, ओनो, ठीक है, ओनोलॉजी, ओनोलॉजी ऐसा भी लिखा जा सकता है। या तो ये नाम मिलेगा या तो आपको ये नाम मिलेगा, क्योंकि हिंदी में जो है वो लिखने के तरीके थोड़े से क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। अब ये तो लॉजी शब्द है, लॉजी शब्द है मतलब ये कौन सी भाषा का शब्द है सर? ये ग्रीक भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द सर? ग्रीक भाषा का शब्द है। तो ये आपका जो ओनोलॉजी है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब क्या होता है सर? केवल और केवल जितने भी ऐसे क्या है हमारे फल फूल है या वृक्ष है जिनसे शराब बनाई जाती है, केवल उन्हीं को इसमें रखा गया है।
केवल उसी को इसमें रखा गया। ये ऑनर्स जो लिखा हुआ है इसका हमारी जो बेसिक जो इंग्लिश लैंग्वेज है या हिंदी लैंग्वेज है उसमें इसका मतलब होता है शराब। बोले यस सर। और जो लॉजस शब्द आपका बना हुआ है, जो लॉजस शब्द बना हुआ है या जिसे हम लोग लॉजियस शब्द बोल सकते हैं, इसका मतलब क्या है? तो सर इसका मतलब होता है इसकी टू स्टडी या इसका अध्ययन करना। तो मतलब शराब का जो अध्ययन किया जाएगा इसमें, ठीक है, कि किस किस से शराब बनाई जा सकती है, शराब कैसी बनाई जा सकती है, तो ओनियोलॉजी या कुछ लोग इसको एनोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। मैंने आपको तीन चार नाम बता दिया हूं, ये सारे नाम जो है आपके किससे रिलेटेड है सर? ये सारे नाम हमारे जो रिलेटेड हैं ये हमारे हैं किससे? शराब अध्ययन करने से। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बनेगा पेपर में यहां से क्वेश्चन दिया आता है तो। अब आ जाते हैं हमारे मेन टॉपिक पर जो हमें लगातार पेपर में, ठीक है, नंबर दिलाएगा। क्या है स्टूडेंट्स वो टॉपिक हमारा? तो वो है स्टूडेंट्स हमारे सब्जियां, हमारे फलों, इनके रंग और उसमें वो तत्व जो है वो कौन सा तत्व है जिसके कारण से उसका ये रंग होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स सबसे पहला ही क्वेश्चन आप लोगों से पेपर में पूछ लिया जाता है, जैसे आप लोगों ने शायद सभी लोगों ने पढ़ा हुआ होगा, आंवले का कसेलापन। यदि आप सभी लोगों ने कभी ना कभी आंवला खाया होगा तो स्टूडेंट्स आंवले का आपको एक जो है, ठीक है, क्या मिल जाता है? कड़वापन मिल जाता है। कुछ लोग आंवला नहीं खाते, बोले यस सर बिल्कुल आंवला खाना पसंद नहीं करते हैं। तो स्टूडेंट जो आपका आंवला होता है, आंवले में जो कसेलापन है, आंवले का कौन सा पन? कसेलापन या कड़वापन या इसका बिटर टेस्ट। कौन सा टेस्ट? इसका बिटर टेस्ट आपका जो आंवले का है, जिसे हम लोग गॉस बेरी के नाम से जानते हैं। इसे क्या कहते हैं हम लोग? गॉस बेरी कहते हैं। तो इसका स्टूडेंट जो बिटर टेस्ट है वो किस कारण से है, जरा मैसेज कीजिएगा। इसका जो बिटर टेस्ट है ये किस तत्व के कारण से है, मैसेज करें। आंवले का कसेलापन किस कारण से होता है? ये जो क्वेश्चन आपकी शुरुआत हो रही है, लगातार पेपर में आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। मैसेज कर कर बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए आप लोगों के हिसाब से। जी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो स्टूडेंट्स इसका करेक्ट आंसर है टेनिन। टेनिन नाम का स्टूडेंट्स में क्या पाया जाता है? एक तत्व पाया जाता है, टेनिन्स के नाम से इसे जानते हैं। इस तत्व के कारण से, ठीक है, इस तत्व के कारण से इसमें क्या होता है? कड़वापन होता है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा हमसे। अब यदि स्टूडेंट्स आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि भैया टमाटर जो होता है आपका, टोमेटो जो होता है वो लाल रंग का होता है। टोमेटो जो क्या होता है सर? लाल रंग का होता है। बोले हाँ सर बिल्कुल लाल रंग का होता है। तो स्टूडेंट्स इसका जो लाल रंग है, टमाटर का लाल होना किस तत्व के कारण से होता है, जरा मैसेज कर कर बताइए। टमाटर का लाल रंग कौन से तत्व के कारण से होता है, ये आपसे पेपर में पूछा जा चुका है। यदि आएगा तो आप लोगों से बनना चाहिए। लाइकोपिन के कारण से। वेरी गुड, बहुत सही आंसर दिया गया आप लोगों के द्वारा। Lycopene is the correct answer.
टमाटर का जो लाल रंग होता है वो टमाटर में कौन से तत्व के कारण से होता है? सर वो लाइकोपीन के कारण से होता है। बोले जी बिल्कुल क्लियर है, पेपर में दिया आएगा तो आसानी से बन जाएगा। अब स्टूडेंट्स आपसे पेपर में पूछा जाता है कि भैया जो मिर्च होती है ना, मिर्च आप लोग मिर्च खाते हो? बोले यस सर बिल्कुल मिर्च खाते हैं। तो स्टूडेंट्स मिर्च खाने के बाद में आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, आपको क्या लग जाती है, ठीक है, चरपराहट लगती है। बोले हाँ सर बिल्कुल चरपराहट लगती है। तो स्टूडेंट्स मिर्च में जो तीखापन आप लोगों को लगता है, मिर्च में हमें खाने पर क्या लगता है सर? तीखापन लगता है। तो चिली में क्या पाया जाता है? यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए चिली या चिली, ठीक है, इसमें जो तीखापन पाया जाता है वो किस कारण से पाया जाता है? जी यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए तो क्या आप इसका करेक्ट आंसर लिखना चाहेंगे? जी क्या होगा स्टूडेंट्स बताइए, मैसेज कीजिए जरा। जी जी इसका जो चिली टेस्ट होता है ये किस कारण से होता है? तीखापन जो होता है वो किस कारण से होता है? जी एनीवन? कैप्सिथिन के कारण से होता है। अरे वाह, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो स्टूडेंट्स यदि आप लोगों से यहां से यदि कोई क्वेश्चन भी निकल जाए पेपर में तो आपसे ये क्वेश्चन तो बनना ही बनना था, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं थी, ठीक है, सिंपल सा एक क्वेश्चन था। चलो तो स्टूडेंट्स कारण क्या है इसका, तीखेपन का कारण क्या है, जिसे हम लोग बोल सकते हैं प्यूगेंसी के नाम से जाना जाता है। प्यूगेंसी मतलब होता है तीखापन, और वो तीखापन जो है उसे कहा जाता है स्टूडेंट्स हमारा कैप्सेसिन। क्या कहा जाता है बच्चों, याद रखना नाम, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कैप्सेसिन कहते हैं। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, बन जाएगा। इंग्लिश नाम थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा, ठीक है, कैप्सेसिन के नाम से जाना जाता है। चलिए ये भी बन जाएगा। चौथे नंबर में स्टूडेंट्स आपसे पेपर में पूछा जाता है कि भाई बताइए पपीते का पीला रंग क्यों होता है? पपीता जो होता है आप लोगों का वो पीले रंग का होता है, तो पपाया पीले रंग का ही क्यों होता है? जी पपीते का पीलापन क्यों होता है, इसका जो येलो कलर होता है वो क्यों होता है? क्या पाया जाता है पपीते में? कैरोटीन पाया जाता है क्या? क्योंकि गाय के दूध में तो कैरोटीन पाया जाता है, गाय का जो दूध होता है उसमें कैरोटीन पाया जाता है, इसलिए गाय का दूध जो होता है वो क्या होता है, पीले रंग का होता है। और भैंस का दूध जो होता है वो सफेद रंग का होता है।
कैरोटीन पाया जाता है, गलत आंसर है, कैरोटीन नहीं पाया जाता है, पपीते में कैरोटीन नहीं पाया जाता है, गलत आंसर दिया जा रहा है जी। बताइए, पपीते का पीला रंग कैरोटीन के कारण से, जी हाँ कैरोटीन ही है, कैरोटीन ही है, लेकिन उसका वर्जन जो है वो थोड़ा सा अपडेट करके लिखते हैं हम लोग, आजकल कैरोटीन ऑप्शन में नहीं मिलेगा। क्या लिखोगे? नाम लिखेंगे कैरिजेंथिन, क्या लिखेंगे? ठीक है, कैरिक जेंथिन, इसका स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा हमसे पेपर में यदि पूछा जाएगा तो। चलिए, पपीते का पीला रंग, गाजर का स्टूडेंट्स पीला रंग, गाजर का नारंगी या पीला रंग बताओ, गाजर का पीला रंग क्यों होता है? ये गाजर का नारंगी रंग क्यों होता है जी? गाजर का, कैरोट का, तो यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए भी गाजर का जो है वो येलो कलर क्यों होता है या गाजर का पीला रंग क्यों होता है, जी येलो रंग के लिए भी बोला जा सकता है आप लोगों से, और आप लोगों से नारंगी भी कहा जा सकता है, नारंगी बोले यस सर, ऑरेंज कलर का जो होता है, इसका जो ऑरेंज कलर होता है क्यों होता है, कारण क्या है, कौन सा तत्व पाया जाता है? सर गाजर का पीला रंग अब हो जाएगा आपका कैरोटीन, गाजर का पीला रंग अब क्या हो जाएगा हमारा सर, कैरोटीन हमारा यहां पर राइट आंसर होगा। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, पेपर में यदि पूछा जाएगा तो इजीली हमसे अब ये क्वेश्चन तो बनना ही बनना है। आलू का हरा रंग क्यों होता है जरा बताओ, क्योंकि मार्केट में आप जब भी जाएं हरा रंग का आलू कभी ना खरीदें, क्योंकि स्टूडेंट्स वो एक जहरीला तत्व होता है उसमें। कभी भी आलू आप देखा होगा आलू में क्या होता है, एक हरा हरा सा रंग आपको दिखाई देता है, डॉटेड डॉटेड, तो वो आलू में क्या है सर, वो जहरीला तत्व है, कभी भी हरे रंग का आलू ना खरीदें। आलू में जो हरा रंग होता है वो किस कारण से होता है? एनीवन? आलू का हरा रंग सोलेनिन नाम के तत्व के कारण से होता है। वेरी गुड, बहुत सही आंसर दिया गया है। आलू में जो जहरीला तत्व पाया जाता है, ठीक है, पोटैटो में क्या पाया जाता है? हरा रंग, ठीक है, ग्रीन कलर जो पाया जाता है वो होता है सोलेनिन के कारण से। तो जब भी आप मार्केट जाएं, ठीक है, यदि वो आप लोगों को आलू दे रहे हैं तो सामने देखकर आलू खरीदें और उसमें जो हरा रंग है वो वाले आलू को ना खरीदें, क्योंकि उसको खाने से आप लोगों को क्या हो सकता है, हल्का सा पॉइजनस फील हो सकता है, उल्टियां हो सकती हैं। अब स्टूडेंट्स आपसे पेपर में पूछ लिया जाए जितनी भी तेल वाली चीजें हैं, जैसे स्टूडेंट्स आप लोगों ने देखा होगा आपका तिलहनी फसलें जितनी भी जितनी भी दाल होती है हल्का सा उसमें पीला रंग होता है, या तेल देखा होगा तेल में पीला रंग होता है, बोले हाँ बिल्कुल तेल में पीला रंग होता है। तो स्टूडेंट्स जो तिल, तिलहनी तेल है हमारा, तिलहनी तेल, ठीक है ठीक है, तो स्टूडेंट्स ऑयल सीड जो आपका ऑयल है, ऑयल सीड जो होते हैं आप लोगों के, इसका कलर येलो होता है। जितने भी आपके ऑयल सीड होते हैं, ठीक है, आ, मतलब पल्सेस क्रॉप जो होती हैं तेल वाली, तो स्टूडेंट्स इनका क्या कलर होता है सर? इनका येलो कलर होता है, इनका पीला रंग होता है। जैसे आपने सोयाबीन का तेल देखा है, बोले हाँ देखा है। सरसों का तेल देखा है, बोले सर देखा है। तो इनका येलो कलर होता है। वो येलो कलर किस कारण से होता है जी, किस तत्व के कारण से होता है? तो मैक्सिमम कंडीशन में येलो कलर जो होता है वो होता है आप लोगों का किसके कारण से, बताओ? येलो कलर का एक मेन कारण क्या है? तो सर येलो कलर का एक मेन कारण हमारा है कैरोटीनाइट। कैरोटीन का ही आप नाम चेंज कर करके अलग तरीके से लिख सकते हो उसको। बोले यस बिल्कुल ठीक है, बन जाएगा, पेपर में भी पूछा जाएगा तो नाम नोट कर लीजिएगा स्टूडेंट्स, बहुत ही शानदार इसका नाम बन जाएगा आपका, क्या बन जाएगा? कैराटिनाइट या कैरोटीनाइट, ये नाम है। इंग्लिश में के से चालू होता है अब ये, ठीक है जी, इंग्लिश नाम इसका जो है के से चालू होता है, सी से चालू नहीं होता है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बन जाएगा। बोले यस बिल्कुल। प्याज खाते हो? बोले हाँ खाते हैं। प्याज में खाने से स्टूडेंट्स क्या होता है आप लोगों को चरपराहट होती है? बोले यस सर, प्याज जब भी खाओ तो क्या हो जाते हैं सर, प्याज छीलो तो भी आंसू निकलते हैं। तो स्टूडेंट्स प्याज में ऐसा क्या है जो आपके आंसू निकाल देता है? प्याज में चरपराहट जो होती है वो किस कारण से होती है जी? तीखापन जो होता है, जो इसकी पिगुएंसी होती है वो किस कारण से होती है, जरा मैसेज कीजिएगा जी। चरपराहट या तीखापन, चरपराहट या तीखापन किस कारण से होता है? तो पेपर में आपने कई बार पढ़ा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है, प्याज में जो तीखापन होता है वो एलाइल प्रोपाइल डायसल्फाइड के कारण से होता है। किस कारण से होता है सर? वो होता है हमारा एलाइल प्रोपाइल डायसल्फेट। शायद नाम सुना होगा आप लोगों ने, सुना है क्या नाम? गलत आंसर ना दें। प्याज में पीला रंग अलग होता है क्यूरेटिन के कारण से, लाल रंग होता है एंथोसाइनिन के कारण से, तीखापन अलग है। मैंने बात किया हूं तीखापन की, मैक्सिमम बच्चे गलत आंसर देते हैं यहां पर, मैक्सिमम बच्चों के गलत आंसर आ रहे हैं। <coughs> प्याज में तीन क्वेश्चन बनते हैं। प्याज में कितने क्वेश्चन बनते हैं सर? प्याज में पहला क्वेश्चन बनता है उसके तीखेपन से, कि प्याज में कौन सा, ठीक है, पन पाया जाता है सर, वो पाया जाता तीखापन। पहली बात तीखापन से क्वेश्चन आया है। तो तीखापन क्या होता है सर? तीखापन जो होता है उसका कारण है हमारा एलाइल प्रोपाइल, ठीक है, क्या नाम है उसका? एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड, डाइसल्फाइड। ये क्या है सर? ये है प्याज में जब भी आप प्याज छीलते हो तो आपके जो आंसू आते हैं ना, वो इस तत्व के कारण से आते हैं। प्याज में आंसू आने का कारण जो है वो ये तत्व है। तो बोले जी सर एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फेट। चलो ठीक है, क्लियर है। अब स्टूडेंट्स प्याज आपने देखा, जब आप प्याज देखते हो तो मार्केट में आपको प्याज जो है वो हल्की भद्दे से येलो रंग की मिलती है और एक आपको मिलती है लाल रंग की। बोले हाँ सर, एक लाल रंग की प्याज आती है, बहुत ही अच्छी दिखाई देती है। और जब प्याज मार्केट में हल्की सी खत्म होने लगती तो हम लोग जब दूसरे देश से बुलाते हैं तो एक हल्की सी येलो रंग की भी बुलाते हैं, पीले से रंग की बुलाते हैं। प्याज एक लाल पत्ते, उसका जो कवर होता है वो लाल रंग का होता है या तो वो येलो रंग का होता है। तो प्याज का लाल रंग किस कारण से होता है, मैसेज करके बता दो। प्याज का लाल रंग किस कारण से होता है, रेड कलर क्यों होता है प्याज का? जी तो सर लाल रंग का कारण है एंथोसाइनिन। लाल रंग का क्या कारण है बच्चों? सर इसका कारण है हमारा एंथोसाइनिन। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। और पीले रंग का कारण क्या है? पीले रंग का कारण जी, प्याज का पीला रंग, प्याज का पीला रंग किस कारण से होता है? कैरोटीन तो नहीं होगा, कैरोटीन का ही वर्जन है, कैरोटीन का ही वर्जन है। क्योरसेटिन, क्योरसेटिन, वेरी गुड, बहुत सही आंसर दिया गया है, क्योरसेटिन होगा। बोले यस बिल्कुल क्लियर है। हमसे पेपर में भी पूछ लिया जाएगा तो हमसे आसानी से जो है वो क्वेश्चन यहां से बन जाएगा। चलिए, तो प्याज के तीन क्वेश्चन लगातार पेपर में पूछे जा चुके हैं कि भैया प्याज में जो आंसू आते हैं वो किस कारण से आते हैं, तीखापन क्या है, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड है। लाल रंग यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए तो एंथोसाइनिन है। प्याज में पीला रंग यदि पूछ लिया जाए तो वो आपका क्या है सर, क्यूरसेटिन है। चलिए क्लियर है, ये क्वेश्चन भी आपसे बन जाएगा। अब आपने स्टूडेंट्स करेला खाया होगा, बोले यस सर करेले की सब्जी कड़वी ही लगती, कुछ भी कर लो आप, थोड़ा बहुत करेला कड़वा मिलेगा ही मिलेगा आपको, कितनी अच्छे से आप बना लो। तो करेले में जो कड़वाहट होती है, करेले में जो कड़वाहट होती है उसका कारण क्या है, जरा मैसेज करके बताइएगा। करेले का कड़वापन, किस कारण से होता है बिटर टेस्ट करेले का? जी करेले को क्या कहते हैं हम लोग सर? करेले को हम लोग कहते हैं बिटर गॉट। करेले का जो कड़वापन है जी, इसका जो टेस्ट बिटर है, क्योंकि नाम में ही बिटर लिखा है, बिटर गॉट मतलब करेला जी। किस कारण से होता है बच्चों कड़वापन करेले में? वो कौन सा तत्व है जो करेले को कड़वा बनाता है? तो बच्चों करेलों को कड़वा बनाता है हमारा मेमोर्डिकोसाइट। वेरी गुड, कुछ बच्चों ने आंसर दिया है। मेमोर्डिकोसाइट जो है वो करेलों को क्या बनाता है सर? कड़वा बनाता है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है। पेपर में यदि पूछा जाएगा तो हमसे आसानी से जो है वो बन जाएगा। चलिए क्लियर है। अब स्टूडेंट्स आप लोगों ने सुना होगा हल्दी, जब भी आप शादी में हो या घरों में हो नॉर्मल हल्दी का यूज तो होता ही होता है। तो हल्दी में जो पीला रंग होता है वो किस कारण से होता है जरा बताइएगा। टर्मरिक, हल्दी में पीला रंग कौन से तत्व के कारण से होता है? हल्दी का पीला रंग क्यों होता है? वेरी गुड, बहुत शानदार आंसर दिया गया है बच्चों आप लोगों के द्वारा। यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि भी जो टर्मरिक होती है आप लोगों की, टर्मरिक जो होती है उसका येलो कलर क्यों होता है, येलो क्यों होती है? तो टर्मरिक का येलो कलर जो होता है वो कुकुरमिन के कारण से होता है। किस कारण से होता है? कुरकुमिन कहते हैं उसे हम लोग। बोले यस सर करेक्ट है, Curcumin is a right answer. Curcumin क्या हो जाएगा आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब स्टूडेंट्स आपने मूली खाया है, बोले यस सर मूली खाया है। मूली में चरपराहट होती है, बोले यस सर मूली, मूली में भी तीखापन पाया जाता है। मूली खाए है ना? बोले यस सर बिल्कुल, मूली तो खाए हुए, शादी में जाओ या घर में खाओ मूली का सीजन चलते ही रहता है। मूली, बोले हाँ मूली। तो स्टूडेंट्स मूली में जो तीखापन पाया जाता है वो तीखापन क्यों पाया जाता है? जी मैसेज करके बताइएगा मूली में तीखेपन का कारण क्या है। जी मूली तीखी क्यों लगती है? मूली हमें तीखी क्यों लगती है? तो यदि आपसे पेपर में यदि पूछ लिया जाए कि भैया मूली तीखी क्यों लगती है, किस कारण से लगती है? आइसोसाइनेट के कारण से लगती है बच्चों। किस कारण से लगती है? आइसोसाइनेट के कारण से लगती है। तो बोले जी बिल्कुल क्लियर है, बन जाएगा हमसे। तो जब भी आप मूली खाते हैं, यदि आपको मूली क्या लगे, हल्की सी तीखी लगे, पानी पीना पड़ता है मूली खाने के बाद भी, उसका कारण क्या है?
उसका कारण है हमारा आइसोसाइनेट। क्या कारण उसका सर? आइसोसाइनेट उसका क्या है, मेन रीजन होता है। अब स्टूडेंट्स आप लोग ककड़ी खाते हैं? बोले यस सर बिल्कुल ककड़ी खाते हैं। खीरा खाते हैं? बोले हाँ बिल्कुल खाते हैं खीरा। तो स्टूडेंट्स ककड़ी कई बार आप लोग मार्केट से जब लेते हैं, कुकुम्बर जब आप मार्केट से लेते हैं तो वो कड़वी निकल जाती है। ककड़ी कई बार घर लेकर आओ तो कड़वी निकल जाती है। बोले हाँ बिल्कुल ये बात तो सही है, ककड़ी हमेशा क्या निकल जाती है, कई बार ककड़ी कड़वी होती है। क्यों? खीरा जो होता है, खीरा कहते हैं उसे हम लोग, या आप लोग ककड़ी भी लिख सकते हो क्योंकि पूरा का पूरा हमें ये परिवार ही देखना है। कुकुम्बर स्टूडेंट्स जो है वो कड़वा होता है, क्यों जी? इसका टेस्ट जो है वो बिटर होता है, कड़वाहट होती है ककड़ी में। कारण क्या है, किस तत्व के कारण से जो आपकी ककड़ी होती है वो कड़वी होती है? मैसेज कीजिएगा, खीरे में कड़वाहट का कारण क्या है जी? कुकुरबिटेसिन के कारण से। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर दिया गया है स्टूडेंट्स, बहुत सही आंसर दिया गया आप लोगों के द्वारा। कुकुरबिटेसिन नाम जरूर आपने शायद सुना सुना सा आपको लग रहा हो, कुकुरबिटेसिन। बोले जी सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। कुकुरबिटासिन या कुकुरबिटेसिन के नाम से इसे जाना जाता है। सुना है क्या नाम? बोले हाँ बिल्कुल सुना हुआ है। तो कुकुरबिटेसिन इसका क्या है, राइट आंसर माना जाएगा। शायद कहीं नाम इसका आप लोगों ने सुना होगा, याद है इसके बारे में कुछ आप लोगों को? नहीं मालूम, चलिए कोई बात नहीं, पेपर में यदि आपसे पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोगों को यहां से क्वेश्चन बन जाएगा। तो कुकर सिंपल और बिटेसिन ये आप लिख सकते हैं। ये हो गया, ये खीरा का भी हो गया आप लोगों का। अब खीरे के बाद में आपसे क्या पूछ लिया जाता है स्टूडेंट्स? सर खीरे के बाद में हमसे पेपर में पूछा जाता है स्टूडेंट्स किसके बारे में? सरसों के बारे में। सरसों, आपने सरसों देखा है? बोले हाँ सर बिल्कुल देखा हमने। तो स्टूडेंट्स जो आपकी मस्टर्ड होती है, मस्टर्ड में स्टूडेंट्स क्या होता है सर? तीखापन होता है। सरसों के तेल को आंख में लगा के देखो, आपको सारी जानकारी पता चल जाएगी। सरसों के तेल को आप आंख में नहीं लगा सकते, नहीं तो बिल्कुल आपको क्या हो जाएगा, ठीक है, तीखापन की फीलिंग आ जाएगी। तो जरा मुझे बताइएगा सरसों में जो तीखापन पाया जाता है वो क्या है, क्या है जी?
क्या होगा बच्चों? तो सर मूली में तीखापन या सरसों में तीखापन एक ही है, जिसका राइट आंसर क्या है हमारा? आइसोसाइनेट या थायोसाइनेट। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो सर इसका करेक्ट आंसर होता हमारा आइसोसाइनेट के नाम से इसे जाना जाता है। तो बोले जी बिल्कुल क्लियर है हमारा, आइसोसाइनेट के नाम से जाना जाता है, या इसे स्टूडेंट्स हम लोग क्या कह सकते हैं दूसरे तरीके से, सर थायोसाइनेट के नाम से भी इसे जानते हैं। ठीक है, थायोसाइनेट भी इसे कहा जाता है, आइसोसाइनेट या थायोसाइनेट। बोले जी बिल्कुल क्लियर है, पेपर में भी पूछा जाएगा तो सिंपल यहां से क्वेश्चन तो बनना ही बनना है। अब गाजर, सर गाजर तो हमने पढ़ा ही है, गाजर की कोई बात ही नहीं है। चलिए और क्या छूटा हमारा? चलिए हाँ सलजम, सलजम, सलजम आप लोगों ने खाया होगा। बोले हाँ बिल्कुल खाया सर, सलजम तो खाया ही है हम लोगों ने। सलजम टर्निप जिसे कहते हैं हम लोग, प्याज के जैसी ही होती है, सलजम या टर्निप जिसे कहा जाता है। टर्निप कैसी रहती खाने में सर? इसमें भी चरपराहट होती है। इसमें भी क्या होती है सर? इसमें क्या पाई जाती है सर? चरपराहट पाई जाती है। तो चरपराहट को हम लोग क्या कह सकते हैं? ठीक, क्रीक कहते हैं। और चरपराहट को हम लोग क्रीक शब्द के नाम से भी यूज करते हैं जी। तो चरपराहट में क्या पाया जाता है जिससे, सॉरी सलजम में वो चरपराहट का कारण क्या है? सलजम में चरपराहट का कारण क्या है? एनीवन, किसी को पता हो तो कैल्शियम ऑक्सलेट नाम का एक तत्व पाया जाता है बच्चों, इसमें तो चरपराहट है सलजम में, उस तत्व का नाम क्या है हमारा? तो सर उस तत्व का नाम है हमारा कैल्शियम ऑक्सलेट। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, हमसे पेपर में भी पूछा जाएगा तो आसानी से ये है क्वेश्चन तो बन ही जाने वाला है। चलिए अब स्टूडेंट सेब देखा है आपने? बोले यस सर बिल्कुल सेब देखा। सेब का लाल रंग क्यों होता है? सेब का लाल रंग क्यों होता है? एप्पल का जो रेड कलर होता है ये आपसे पेपर में पूछा जा चुका है, सेब का लाल रंग क्यों होता है? कॉमन सी बात है, लाल रंग का एक ही कारण है। क्या होता है लाल रंग का कारण? एंथोसाइनिन। बोले हाँ बिल्कुल एंथोसाइनिन। लाल रंग का मैक्सिमम कारण यदि आपको पेपर में पूछ लिया जाए तो सर एंथोसाइनिन होता है। चलिए क्लियर है, एंथोसाइनिन हमारा क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, तो आप जरूर लिख लीजिएगा। क्या होगा हमारा यहां पर राइट आंसर? एंथोसाइनिन हमारा राइट आंसर हो जाएगा सेब का। अब स्टूडेंट्स आप लोगों ने अंगूर जरूर खाया होगा। बोले हाँ सर बिल्कुल अंगूर तो खाया ही है हम लोगों ने। अंथू अंगूर जो होता है स्टूडेंट्स उसमें काला रंग का आता है एक अंगूर, देखा है? काला काला सा रंग आता है अंगूर कई बार मार्केट में, काले अंगूर भी आते हैं मार्केट में, हरे अंगूर तो देखा ही होगा आप लोगों ने, क्लोरोफिल।
अंगूर हरे रंग के जो होते हैं क्लोरोफिल के कारण से होते हैं, और पीलापन यदि मिल जाए आप लोगों को धोखे से तो सर वो क्या हो जाएगा, कैरोटीन का कारण भी हो जाएगा। लेकिन अंगूर जो होता है आप लोगों का, जो ग्रेप्स आपका होता है, ग्रेप्स का रंग यदि आपने देखा होगा तो स्टूडेंट्स मार्केट में काले रंग के अंगूर आने लगे हैं, शायद आपने खाया हो ब्लैक कलर का, बोले हाँ बिल्कुल खाया है। तो वो काले रंग का जो है वो तत्व कौन सा है, वो काला रंग वाला तत्व कौन सा है अंगूर में? एंथोसाइन है, सिर्फ एंथोसाइनिन नहीं है, नाम में फर्क है थोड़ा सा, एंथोसाइन बस नाम लिखेंगे इसमें हम लोग, क्या लिखेंगे नाम इसमें? एंथोसाइन नाम लिखा जाएगा। बोले यस बिल्कुल ठीक है, पेपर में यदि पूछा जाएगा तो यहां से भी हमसे क्वेश्चन बन जाएंगे। चलिए अब इसके बाद में बच्चों आप लोगों से और क्या पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, जरा उस पर भी चर्चा कर लेते हैं कि और कैसे क्वेश्चन हमसे यहां से निकल सकते हैं पेपर में। तो पेपर में स्टूडेंट्स आप लोगों से पूछ लिया जाता है, ठीक है, कि बताइए भाई, ठीक है, प्लांटेशन क्रॉप किसे कहा जाता है? आपसे क्या पेपर में पूछ लिया जाता है इसके बाद में, प्लांटेशन क्रॉप्स किसे कहा जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं रोपित फसलें। क्या कहते हैं इसे हम लोग? सर इसे कहा जाता है रोपित फसलें। क्या होती भैया रोपित फसलें? रोपित फसलों का मतलब क्या होता है? ऐसी फसलें, ठीक है, जिन्हें क्या करते हैं हम लोग, बताओ, रोपित फसलों को क्या करते हैं? खेतों में डायरेक्ट लगा देते हैं बीजों के माध्यम से। वे फसलें जिनकी हम रोपाई करते हैं, वेरी गुड, जिनकी हम रोपाई करते हैं। और प्लांटेशन क्रॉप बताइएगा भाई, प्लांटेशन क्रॉप के बारे में पेपर में पूछा जा चुका है। चलिए तो स्टूडेंट्स जब किसी, ठीक है, कंपनी के द्वारा या इंडिविजुअल आप लोग क्या करते हैं, सालों साल लेते हैं फसल को। ये प्लांटेशन क्रॉप जो होती बच्चों, ये केवल एक साल के लिए नहीं होती। पहली बात तो ये प्लांटेशन क्रॉप जो होती है वो एक साल वाली नहीं होती, कोई भी एक साल दो साल वाली फसलें नहीं होती इसमें, ठीक है। प्लांटेशन क्रॉप का मतलब क्या होता है, पहली बात तो ना तो इसमें आप लोगों की कौन सी फसल आने वाली है सर, इसमें ना तो हमारी एनुअल क्रॉप आने वाली है। कौन सी क्रॉप नहीं आएगी आप लोगों की? वो सर इसमें हमारी एनुअल क्रॉप नहीं आएगी। तो कौन सी नहीं आएगी बताओ जरा। यदि आपसे एनुअल बाय एनुअल पेपर में यदि पूछ लिया जाए तो सर इनमें एनुअल क्रॉप नहीं आएगी।
दूसरा इसमें क्या नहीं आएगी आपकी सर, बायएनुअल क्रॉप नहीं आएगी, मतलब एक वर्षीय फसल नहीं लोगे आप इसमें, मतलब एक वर्षीय फसल इतनी मेहनत करोगे एक वर्ष के लिए, वो सर नहीं, एक एक पौधे को सेपरेट लगाना, इतनी मेहनत करेंगे हम नहीं करेंगे भाई इतनी मेहनत। क्या इसमें द्विवर्षीय फसल आएगी? बोले सर नहीं, एक साल दो साल के लिए इतनी मेहनत कौन करेगा। तो स्टूडेंट्स इसमें कौन सी फसल आती है सर? इसमें सारी की सारी फसल आ जाती है हमारी पेरनियल क्रॉप। सारी कौन सी फसल आ जाती है सर? सभी की सभी हमारी हो जाती है बहुवर्षीय फसल। सारी फसल कौन सी आती है? बहुवर्षीय फसल। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, जिनकी रोपाई की जाए, बहुवर्षीय फसल तो होगी ही होगी, लेकिन जिनकी क्या की जाए, रोपाई भी साथ साथ की जाए। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, जिसे बड़े पैमाने पर उगाया जाता है। तो क्या डेफिनेशन लिखेंगे जरा देखिएगा, डेफिनेशन आपकी हो जाएगी plantation crops are perennial crop that are grown, that are grown on a large scale by an individual or a company. Individual तरीके से आप खुद भी लगा सकते हो या तो कंपनियां वगैरह लगवाती हैं। तो वृक्षारोपण फसलें बारहमासी फसलें होती हैं, रोपित फसलें, रोपित फसलें क्या होती हैं? बारहमासी फसलें हैं, बारहमासी फसलें हैं जो किसी व्यक्ति या कंपनी द्वारा, जो किसी व्यक्ति या कंपनी द्वारा, कंपनी द्वारा बड़े पैमाने पर उगाई जाती है, बड़े पैमाने पर उगाई जाती है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, बड़े पैमाने पर उगाई जाती है। तो ऐसी कौन-कौन सी फसलें हैं स्टूडेंट जो बड़े पैमाने पर उगाई जाती हैं, बता दो जरा। तो सर पहली बात रबड़ की खेती, चाय की खेती, कॉफी की खेती, नारियल की खेती, इन्हें हम लोग नकदी फसलें भी कह सकते हैं, मतलब इनसे मुनाफा ज्यादा कमाया जाता है। तो सारी कैश क्रॉप जो होती है आप लोगों की, जितनी भी नकदी फसलें हैं, सब की सब आप लोगों की प्लांटेशन क्रॉप कहलाती हैं। सभी की सभी क्या कहलाती है हमारी?
प्लांटेशन क्रॉप के नाम से जानी जाती है। तो बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं नकदी फसलें। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? नकदी फसलें कहा जाता है। तो इसमें क्या जाएंगी एग्जाम्पल पर यदि हम चलें तो भाई रबर की खेती भी बड़ी बड़ी कंपनियां कराती हैं, आप खुद भी कर सकते हो। चाय की खेती भी आप खुद कर सकते हो यदि आपके बगीचे वगैरह हो तो। कॉफी हो गया आप लोगों का। स्टूडेंट्स ऑयल पाम, पाम की खेती होती है, आपने शायद सुना होगा। ताड़ का तेल, ठीक है, ये आपकी क्या हो गई सर? ये हमारी रबर की खेती हो गई। रबर या रबड़ लिख लो, जो भी आप लिखना चाहो रबड़ लिख लो। आपका चाय हो गया, आपकी क्या हो गई? कॉफी हो गई। यहाँ पर ऑयल पाम हो गया, मतलब ताड़ का तेल, ताड़ का तेल। और किसकी करते हैं हम लोग सर? कोकोनट, नारियल की भी खेती होती है, कोकोनट की होगी, नारियल। और कोई बताना चाहे अपने हिसाब से तो एक दो एग्जांपल अपने भी बता दो जरा, जो शायद आपने कभी ना कभी पढ़ा हुआ होगा, बताओ जी। और क्या कर सकते हो आप लोग इसमें जी, एग्जाम्पल बताइएगा। नहीं मालूम तो स्टूडेंट्स काजू की खेती होती, काजू, किशमिश, बादाम, ये क्या है? काजू, किशमिश, बादाम, ये खेती कौन करवाता है बताओ? आपके पास में क्या डायरेक्ट आ जाते हैं क्या? इसकी कोई खेती नहीं करता होगा? बोल सर बिल्कुल करते हैं ना सर, केसू नट की खेती क्यों नहीं होगी? केसू नट की खेती क्यों नहीं होती सर? काजू की खेती होती है सर, आलमंड की खेती होती है, बादाम की खेती होती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जिनसे मुनाफा तुरंत कमाया जा सके, जिनसे मुनाफा हाथों हाथ कमाया जा सके, वो सब या कंपनियां लगवाती है ना मुनाफा ज्यादा कमाने के लिए। बोले यस बिल्कुल क्लियर है। तो ये स्टूडेंट्स आप लोगों का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो आपसे पेपर में कई बार पूछा जा सकता है। प्लांटेशन क्रॉप कहलाते हैं। प्लांटेशन क्रॉप के बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों से पेपर में पूछा जाता है स्पाइसेस क्रॉप। तो सारे मसाले वाली खेती आप तो पढ़ी है, कोई बात ही नहीं है। आ, मसाले वाली फसलें आपको बताने की जरूरत ही नहीं है, आपके घर में सारे मसाले मिल जाएंगे आप लोगों को। तो स्टूडेंट्स वास्को डी गामा ने भारत को मसालों का देश कहा था। मसालों का देश क्योंकि पहली बार भारत की जो खोज करने आया था वो वास्को डी गामा आया था। पता है आप लोगों को भारत की खोज किसने की? देखो इंडिया पहले ही था, इंडिया पहले ही था, लेकिन हम लोग पढ़े लिखे नहीं थे ना, हम लोग क्या नहीं थे, पढ़े लिखे नहीं थे। तो भारत की खोज किया गया क्योंकि हमको पहले पढ़ना लिखना नहीं आया था। तो भारत की खोज किसने की थी? तो सर भारत की खोज करने के लिए विदेश से, यूरोप से एक व्यक्ति आया था जिसका नाम था Vasco da Gama. Vasco da Gama को भारत की खोज करने का श्रेय दिया जाता है। बोले जी सर बिल्कुल ठीक है, क्लियर है। तो भारत की खोज किसने किया था? वास्को डी गामा ने 1498 में किया था। 20 मई को आया था, क्योंकि उनके पास में रिटर्न है ना, वो लोग लिख के रखते थे। हमारे यहाँ के लोग तो पिछले जो है आज से 50 साल पहले वालों को जन्म, उनकी डेट ऑफ बर्थ पूछ लो तो इंसानों की डेट ऑफ बर्थ नहीं बता पाएंगे वो अपने बच्चों की। ठीक है, सुबह के समय पैदा हुआ था, पूर्णिमा का दिन रहा होगा, ठीक है, शाम को पैदा हुआ था, उस समय शायद शिवरात्रि रही होगी, ऐसे बताते लोग। तो हम लोग जो थे स्टूडेंट्स क्या थे, वो अनट्रेन लोग थे, हम लोग रिटर्न कुछ नहीं लिखते थे, और ये लोग डायरी में लिखा करते थे, ये लोग बुक्स बनाते थे। भले ही हमें सारी जानकारी थी लेकिन हम लोग लिखा नहीं करते थे। लेकिन वास्को डी गामा आया, इसने सारी जानकारी दिया। और कोलंबस भी आया था, आपको पता हो यदि आपने सोशल साइंस पढ़ा हो नाइन टेंथ में, तो कोलंबस आया था। लेकिन कोलंबस क्या हुआ, ठीक है, ये लोग निकले, ठीक है, सबसे पहले को-, कोलंबस निकला, तो कोलंबस जो है वो समुद्र की लहरें पलट गई तो वो इधर पहुंच गया, ठीक है। वास्को डी गामा सीधा सीधा पहुंच गया इधर केरल के पास में, केरल, केरल गोवा, ठीक है, गोवा के पास में। कोलंबस का जहाज जो है ना वो लहरों के कारण से गलत जगह पहुंच गया, तो कोलंबस ने जो है किसकी खोज कर दी थी, स्पेन वगैरह की खोज कर दी थी, स्पेन की। और वास्को डी गामा ने इंडिया की खोज की थी। बोले यस, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर है। ऐसे सारे क्वेश्चन भी आप लोगों के काम के हैं, पेपर में कई बार पूछे जा चुके हैं। समुद्र से आया था वो, खोज करके गया, और जब जाने लगा तो जाते जाते उन्होंने क्या किया, ठीक है, यहाँ के मसालों की पहचान हमसे करवा दिया, क्योंकि हमें ज्यादा मसालों की पहचान नहीं थी। उसने हमको मसालों की पहचान करके बताया कि तुम्हारे यहाँ तो मसालों का खजाना है। किसने बताया था? वास्को डी गामा ने। तो बोले यस सर, बिल्कुल ठीक है, वास्को डी गामा, मसालों का देश कहा था इसे, ठीक है, स्पाइस कंट्री के नाम से इसे जाना जाता है। स्पाइसेस कंट्री के नाम से किसे जाना जाता है? इंडिया को जाना जाता है, मसालों का देश। चल बोले जी सर बिल्कुल ठीक है। Highest spices production in the world, विश्व में सर्वाधिक मसालों का उत्पादन किस देश में होता है? चीन में, अमेरिका में, जापान में कि थाईलैंड में? कहां पर होता है बताइएगा? अमेरिका में, चीन में, जापान में कि थाईलैंड में? सबसे ज्यादा मसाले कहां होते हैं? भारत में होते हैं। अरे वाह, अमेरिका में होते हैं। वेरी गुड। ये देखो यहां पर मैंने कुछ दिया हूं, मैं जानबूझ के आपको ऑप्शन नहीं दे रहा था, मैं आपको जानबूझ के ऑप्शन नहीं दे रहा था। यहां पर अभी मैंने कुछ लिखा हूं शायद, मसालों का देश, स्पाइसेस कंट्री, इतना होता है कि उसको मसालों का देश कह दिया गया। मसालों का देश कौन है बच्चों? इंडिया है। दो मिनट में आप लोगों के जो है वो आंसर बदल जाते हैं। कारण यही है कि आपको घुमा के क्वेश्चन पूछना पड़ता है थोड़ा सा, कि आप भूले नहीं। तो I hope याद रखिएगा बच्चों, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से लगातार कई बार पूछे जा चुके हैं पेपर में, यदि आए तो आप सभी लोगों को जो है वो बनना चाहिए। चलिए, तो प्लांटेशन क्रॉप में स्पाइसेस क्रॉप तो आपको सबको पता है, मसाले वाली फसलें कौन कौन सी होती हैं। यदि आपसे स्पाइसेस क्रॉप पेपर में पूछ लिया जाए तो जरा कुछ एग्जाम्पल दे दो। स्पाइसेस क्रॉप के एग्जाम्पल कोई देना चाहे कि सर मुझे पता है स्पाइसेस क्रॉप कौन कौन सी होती है, तो कुछ एग्जाम्पल बेसिक से कौन कौन से होते हैं स्टूडेंट्स जी, यदि आप बताना चाहें तो बेझिझक होकर बता सकते हैं, मैसेज कर दीजिए। धनिया होता है, जीरा होता है, मेथी होती है, सरसों होती है, हल्दी होती है, काली मिर्च होती है, दालचीनी होती है, लौंग होती है, सौंफ होती है। ये सब क्या है आप लोगों के? जीरा हर घरों में मिल जाएगा क्यूमिन नाम से, बोले हाँ बिल्कुल क्यूमिन नाम से मिल जाएगा। धनिया, बोले यस सर बिल्कुल धनिया मिल जाएगा हमारा हर घर में। कोरिएंडर, पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी जो है वो स्पाइसेस क्रॉप है, मसाले वाली फसलें कौन सी हैं, तो सारे के सारे आपसे क्या पूछे जाते हैं, स्पाइसेस पूछे जाते हैं, मसाले पूछे जाते हैं। तो जीरा, धनिया, मेथी, मेथी भी मसाले में यूज किया जाता है, बोले यस सर बिल्कुल ठीक है, मेथी यूज किया जाता है। सरसों, बोले यस सर सरसों भी घरों में क्या की जाती है, मसालों के रूप में भी यूज की जाती है, उसके बीज यूज किए जाते हैं। लाल मिर्च, बोले यस सर मिर्च, लाल मिर्च, मिर्च जो है वो आपका क्या है सर, मसाले के रूप में यूज किया जाता है। चलिए अदरक, सबके घर में अदरक होगा, बोले हाँ बिल्कुल अदरक, अदरक स्टूडेंट्स आप मसालों के रूप में यूज करते हैं, बोले बिल्कुल करते हैं। हल्दी का यूज करते हो, बोले यस सर बिल्कुल हल्दी का यूज करते हैं, टर्मरिक का यूज किया जाता है। चलिए स्टूडेंट्स इलायची का यूज करते हैं, कार्डमम का, इलायची, अजवाइन, दालचीनी, लौंग, सौंफ, जायफल, तेज पत्ता, कड़ी पत्ते, पुदीना, केसर करते हो, बोले हाँ बिल्कुल करते हैं। तो ये सभी के सभी आपके किसके एग्जाम्पल हैं? यदि आपसे पेपर में पूछा जाए कि भैया क्या लौंग का यूज करते हैं, बोले बिल्कुल करते हैं। दालचीनी करते हैं, ठीक है, सिनेमम के नाम से जाना जाता है।
तो स्पाइसेस फसलों के बारे में भी हमसे क्या है क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। दालचीनी हमारा एग्जाम्पल में जाएगा, लौंग यदि आपसे पेपर में पूछा जाए, क्लॉव कहते हैं, लौंग इसमें एग्जाम्पल में जाएगा। सौंप यदि आपसे पेपर में पूछ लिया जाए, ठीक है, तो सौंप आपका फेनल कहलाता है। ये सारे पेपर में पूछे जाते हैं। आई होप आप सभी लोगों को स्टूडेंट्स ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। उद्यान विज्ञान से संबंधित बहुत सी जानकारी हमने आपको दिए हैं। लगातार जो पेपर में क्वेश्चन अभी तक पूछे जा चुके हैं और जो पूछे जाने वाले हैं, ये टॉपिक हमने आपको क्लियर किए हैं। किसी के मन में फिर भी कोई डाउट रहा हो तो जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है। सिर्फ हम बात कर रहे हैं Horticulture की, ठीक है, बन जाएगा। चलिए ठीक है, bye bye, take care, good night.